नमस्कार बच्चों, मैं Manju Burdak स्वागत करती हूँ आपका GEOGRAPHY GALAXY पर। तो आइए बच्चों, कुछ मोटिवेशनल पंक्तियों के साथ आगे बढ़ते हैं। कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है ए ज़िंदगी तुझसे, कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है ए ज़िंदगी तुझसे, बस मेरा अगला कदम पिछले से बेहतरीन हो, पिछले से बेहतरीन हो। तो हाँ बच्चों, हम बात कर रहे थे कक्षा 12 का पाठ 3 और उसमें हम पढ़ रहे थे जनसंख्या। जनसंख्या में हमने जनसंख्या वितरण देख लिया और जनसंख्या घनत्व की भी कुछ चर्चाएं कर ली, जिसमें हमने देखा कि जनसंख्या घनत्व किसे कहते हैं, क्यों जनसंख्या घनत्व जानना जरूरी है हमारे लिए, और प्रत्येक प्रदेश में कैसे कैसे संसाधनों का वितरण है, उस हिसाब से हम जनसंख्या घनत्व को भी 3-4 भागों में बांटकर, 5 भागों में बांटकर पढ़ा है। जनसंख्या घनत्व के जो 5 प्रकार हैं, गणितीय, आर्थिक, कायिक, कृषि और पोषण, उन पांचों घनत्वों के हमने चर्चाएं की है, उनकी डेफिनेशन जानी है, उनके सूत्र जाने हैं, हमने अच्छे से हमने वो क्लियर कर लिया। अब उसके नेक्स्ट हम पढ़ें तो हमारा जो चैप्टर होगा, जो टॉपिक होगा, वो होगा विश्व में जनसंख्या के घनत्व का वितरण। हम पहले जनसंख्या वितरण को अच्छे से देख लिया है हमने, अब हम देख रहे हैं बच्चों जनसंख्या घनत्व का वितरण। ठीक है, जनसंख्या का वितरण देख लिया था हमने अच्छे से कि विश्व भर में कैसे कैसे जनसंख्या का वितरण है, कहाँ सघन है, कहाँ विरल है, कहाँ सामान्य है। और अब हम पढ़ रहे हैं कि जनसंख्या का घनत्व, घनत्व के बारे में हम जान चुके हैं कि जनसंख्या घनत्व क्या है। मनुष्यों की संख्या तथा क्षेत्रफल का जो पारस्परिक अनुपात है बच्चों, मनुष्य की संख्या और क्षेत्रफल के बीच में जो डिवाइडेशन है बच्चों, वो क्या है? जनसंख्या घनत्व है। किस क्षेत्र में कितने क्षेत्रफल पर कितनी जनसंख्या निवास कर रही है, इन सब का, इन दोनों का जो अनुपात निकाला जाता है वो ही हमारा क्या है? जनसंख्या घनत्व। तो आज हम देखेंगे जनसंख्या के घनत्व का वितरण। वितरण की बात करें तो जनसंख्या घनत्व का वितरण विषम प्रकृति वाला है बच्चों। कैसा है? विषम प्रकृति वाला है। वो हमने पहले भी देख लिया कि जिस प्रकार से जनसंख्या का वितरण विषम था, वैसे ही जनसंख्या का घनत्व भी विषमता रखता है। जनसंख्या का जो बसाव है वो अधिक है, जनघनत्व जहाँ अधिक है वहीं क्या है, बसाव भी अधिक है। हमने जाना है ये कि कहाँ कहाँ जनसंख्या ज़्यादा रह रही है विश्व में, तो वहीं पर क्या हो जाएगा, जनघनत्व भी ज़्यादा हो जाएगा।
विश्व का जो सर्वाधिक जनघनत्व वाला देश है बच्चों वो है सिंगापुर। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, प्रतियोगिता परीक्षाओं में भी या आता है, तो याद रखिएगा कि विश्व का जो सर्वाधिक जनघनत्व रखने वाला देश है वो है सिंगापुर। और कितना जनघनत्व है तो सात हजार सात सौ सत्तानवे, ठीक है, सेवन सेवन नाइन सेवन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर यहाँ पर बसे हुए हैं। तो बात कर ली हमने सर्वाधिक की, तो न्यूनतम भी हम जानेंगे कि विश्व में फिर न्यूनतम जनघनत्व वाला देश कौन सा है, तो वो हो जाएंगे सहारा, ठीक है, अफ्रीका वाला सहारा मरुस्थल, ग्रीनलैंड। जो अपन बात करें इसकी लोकेशन की, तो यूरोप और अमेरिका के उत्तरी ध्रुव की तरफ उनके बीच में जो एक बर्फीला बसा हुआ है देश ग्रीनलैंड, वहाँ बर्फ़ के अलावा कुछ नहीं, वो भी एकदम विरल है। तो सहारा हो गया, ग्रीनलैंड हो गया, साइबेरिया जो यूरोप और एशिया के उत्तर ध्रुव की तरफ का भाग, मंगोलिया जिसकी लोकेशन रूस और चीन के बीच में है। इस प्रकार यहाँ कितने मानव हैं, सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति एक किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर रहता है, ठीक है। प्रति वर्ग किलोमीटर पर निकालते हैं हम जन घनत्व है कि प्रति वर्ग किलोमीटर पर यहाँ तो रह रहा है एक व्यक्ति और यहाँ कितने रह रहे हैं, सात हजार सात सौ सत्तानवे। विषमता देख लो आप, ठीक है। नेक्स्ट, विश्व जनघनत्व की बात करें हम, औसत अगर जनघनत्व पूछा जाए कि विश्व का औसत जनघनत्व कितना है, तो वो है सैंतालीस व्यक्ति, फोर्टी सेवन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और किसके अनुसार, यह विश्व ब्यूरो वांशिक गठन 2015 की रिपोर्ट के अनुसार है बच्चों। एशिया की हम बात करें, अब हम देख रहे हैं महाद्वीपों में कैसे कैसे है, ये पूरे विश्व भर की बात कर ली हमने यहाँ। अब देखेंगे कि महाद्वीपों के अनुसार हम कैसे कैसे देखें कौन से महाद्वीप में कितना जनघनत्व है, ये देखने वाले हैं। तो एशिया की बात करें तो 116, यूरोप में 32, अफ्रीका में 27, अमेरिका में 16 और दक्षिणी अमेरिका में 20। देख लो, अमेरिका जो उत्तरी अमेरिका है उसके बजाय दक्षिणी अमेरिका में थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब 20। ओसेनिया में 3 ही व्यक्ति हैं बच्चों, मैंने बताया है ओसेनिया, ओसेनिया क्षेत्र कौन सा है जिसमें ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, किरीबाती और कई जो पापुआ न्यू गिनी, माइक्रोनेशिया वगैरह जो आते हैं वो सब मिलाकर ओसेनिया है। ओसेनिया में 3 ही व्यक्ति हैं प्रति वर्ग किलोमीटर।
ठीक है, तो सबसे ज़्यादा कौन से महाद्वीप में हुए? एशिया महाद्वीप में 116 जनघनत्व पाया जाता है। विश्व के कुछ देशों की जनसंख्या के बारे, जनसंख्या घनत्व के बारे में भी अपन बात करें तो पहला बांग्लादेश है, जहां एक हज़ार अट्ठासी व्यक्ति किलोमीटर स्क्वायर है। यह जानना जरूरी है हमारे लिए बच्चों, क्योंकि ये हमारा पड़ोसी देश है, हम तो भाई भाई ही है। ठीक है, तो बांग्लादेश का तो जान ही लो आप, हमारे एकदम पास में है, तीन तरफ से हमने घेर रखा है बांग्लादेश को। तो बांग्लादेश में जनसंख्या बहुत ज़्यादा है क्षेत्र के हिसाब से, अतः वहाँ का जनघनत्व है एक हज़ार अट्ठासी व्यक्ति प्रति किलोमीटर। दक्षिणी कोरिया की बात करें, जो पूर्वी एशिया में ही एक आता है देश दक्षिणी कोरिया, जिसकी है फाइव जीरो सिक्स, पाँच सौ छः। भारत की बात करें, ये हो जाता है हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट। भारत की बात करें तो थ्री एट एट, तीन सौ अट्ठासी लोग रह रहे हैं। और जापान की हम बात करें तो तीन सौ सत्या सैंतीस, थ्री थ्री सेवन जापान में है। और श्रीलंका का जो प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है वो है तीन सौ बारह, तीन सौ बारह लोग वहाँ रह रहे हैं प्रति वर्ग किलोमीटर एरिया में। ठीक है, अब हम देखेंगे कि जो जनसंख्या घनत्व है उसको हम कितने भागों में डिवाइड करके उसका अच्छे से अध्ययन करें। तो जनसंख्या घनत्व को बच्चों हम पांच प्रमुख भागों में बांटकर पढ़ेंगे। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा है कि जनसंख्या का जो वितरण है उसको भी हमने कुछ भागों में बांटा था, चार भागों में जनसंख्या वितरण को। यहाँ बांट रहे हैं जनसंख्या घनत्व को। वहाँ चार भाग थे, सघन, सामान्य, विरल और अति न्यून जनसंख्या क्षेत्र। ठीक है, सघन, सामान्य, विरल और अति न्यून चार हो गए। यहाँ है अत्यधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र, ये एक अलग है, बाकी अधिक, सामान्य, कम जनघनत्व वाला और जनविहीन क्षेत्र, ये सब चारों मिले हुए हैं, सब दोनों में सेम सेम है, पर इसमें एक एक्स्ट्रा है, इसको आप ध्यान रखिएगा। यहाँ जनसंख्या घनत्व की बात हो रही है और उसमें ये एक एक्स्ट्रा है, कौन सा? अत्यधिक जनसंख्या घनत्व वाला क्षेत्र। ठीक है, अत्यधिक जनसंख्या घनत्व वाले क्षेत्र कौन से हैं, तो इसके बारे में हम चर्चा करें तो 250 से अधिक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर पर अगर रह रहे हैं तो वो हो गया अत्यधिक जनसंख्या घनत्व वाला। अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं ही ये, अगर जनघनत्व अधिक है इसका मतलब जनसंख्या भी वहाँ की अधिक है। और तीन समूह में है ये एरिया, तीन समूह में वही एरिया है ये जो जहाँ जनसंख्या सघन बसी हुई थी ना, वहीं जनसंख्या घनत्व भी अधिक है। तो पूर्वी और दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी एशिया, कौन कौन सा एशिया? पूर्वी एशिया, दक्षिणी एशिया जिसमें अपना देश ये भारतीय महाद्वीप उपमहाद्वीप आता है, दक्षिणी एशिया हो गया, और दक्षिणी पूर्वी एशिया जिसमें हम बात करें इंडोनेशिया, सिंगापुर वगैरह की, तो वो सब आ जाएंगे दक्षिणी पूर्वी एशिया में। तो ऐसे करके जो ये एरिया है वो है अत्यधिक जनसंख्या घनत्व रखने वाला। दूसरा है पश्चिमी और मध्यवर्ती जो यूरोप है, यूरोप का एक तो कौन सा भाग, पश्चिम वाला, ठीक है, पश्चिम वाला यूरोप और मध्यवर्ती यूरोप, वो भी क्या है, जनघनत्व बहुत ज़्यादा रखता है। पूर्वी उत्तरी अमेरिका, वो ही जो अपन पीछे बात कर रहे थे कि अमेरिका का जो उत्तरी पूर्वी भाग है वो सघनतम बसा हुआ है, तो वो भी जनघनत्व अत्यधिक रखता है। अब इसका कारण क्या है, जनघनत्व ज़्यादा होने का कारण क्या है वहाँ पर? तो सबसे पहला तो बच्चों स्वास्थ्यप्रद जलवायु, वहाँ की जो जलवायु है वो एकदम मनुष्य के अनुकूल है, सूटेबल है, इसलिए वहाँ जनसंख्या ज़्यादा है। दूसरा जल की उपलब्धता, खनिजों की, मृदा संसाधनों की और औद्योगिक और परिवहन विकास भी वहाँ लगातार हो रहा है। इन सब कारणों से वहाँ जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है। जनघनत्व की बात करें तो एशिया के सागर जो हैं, तटीय वाला भाग, सागर तटीय वाला भाग 1500 के लगभग व्यक्ति रखता है प्रति वर्ग किलोमीटर में। यूरोप की हम बात करें, यूरोप का जो औद्योगिक एरिया है, औद्योगिक मेखला जिसे कहते हैं, वो रख रहा है 2500। और व्यापारिक जो केंद्र हैं उनकी हम बात करें तो 4000 के लगभग व्यक्ति वहाँ पाए जाते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर पर। नेक्स्ट नेक्स्ट हो जाएगा अधिक जनसंख्या घनत्व वाले क्षेत्र, अधिक जनघनत्व वाले क्षेत्र। दूसरा तो जनघनत्व यहाँ है 100 से 250 के बीच में, यहाँ कितना है 100 से 250 के बीच में। पीछे हमने देख लिया 250 से अधिक, और यहाँ बात हो रही है 100 से 250 के बीच में जहाँ है वो अधिक जनघनत्व वाला क्षेत्र कहलाएगा। एक बात। दूसरी बात, अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्रों के सीमांत भाग हैं ये। अभी मैंने बताया था आपको कि जो महासागरों के किनारे जो सघनतम बसे वाले बसने वाले जो क्षेत्र हैं, जो जनसंख्या वितरण में हमने देख लिए उनको, तो उनका जो अंदर वाला भाग है, महाद्वीपों वाला भाग, जो उनके बिल्कुल सटा हुआ महाद्वीपों वाला भाग है, महाद्वीपों की तरफ, तो वो जो एरिया है सीमांत वाला, वो क्या है, अधिक जनसंख्या घनत्व रखता है। दक्षिणी <clears throat> और दक्षिणी पूर्वी और पूर्वी यूरोप, यूरोप की हम बात करें तो उसमें दक्षिणी यूरोप, दक्षिणी पूर्वी और पूर्वी यूरोप आ जाएगा। इसमें अधिक जनघनत्व वाले में मध्य उत्तरी अमेरिका, ठीक है, उत्तरी पूर्वी अमेरिका की बात हमने इसमें कर ली अत्यधिक वाले में, और अब बात कर रहे हैं मध्य उत्तरी अमेरिका की, तो वो आ जाएगा अधिक जनघनत्व वाले में। दक्षिणी अमेरिका के तटवर्ती भाग आ जाएंगे, अफ्रीका के भी तटवर्ती भाग इस अधिक जनघनत्व वाले में आ जाएंगे, और दक्षिणी पूर्वी एशिया के जो आंतरिक भाग हैं, ठीक है, दक्षिणी पूर्वी एशिया अभी हम यहाँ पढ़ रहे थे अत्यधिक जनसंख्या वाले में, ठीक है, अत्यधिक जनसंख्या वाले में, और यहाँ भी दक्षिण पूर्वी एशिया है, लेकिन कौन सा भाग, आंतरिक भाग। और उत्तरी पश्चिमी चीन, उत्तरी पश्चिमी चीन आ जाएगा इसमें। मध्यवर्ती भारत, अपना जो मध्यवर्ती भारत है ना, वो भी अधिक जनघनत्व वाला क्षेत्र है, और दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अब बात करें हम सामान्य जनघनत्व वाले क्षेत्रों की, तो सामान्य जनघनत्व वाले क्षेत्रों में जो घनत्व है वो है बच्चों 10 से 100 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर वाला एरिया, ठीक है। कम जनघनत्व है, यहाँ दिख रहा है आपको, इन दोनों में क्या था अधिक, तीसरे में क्या आ गया कम। एशिया, अफ्रीका तथा उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, ठीक है, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका के विस्तृत जो घास वाले मैदान है ना, वो सब इस थर्ड में आते हैं, सामान्य वाले में। एशिया, अफ्रीका और उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के जो विस्तृत जो घास के मैदान हैं वो सब सामान्य जनघनत्व वाले क्षेत्र में आते हैं। फोर्थ की हम बात करें तो कम जनघनत्व वाले क्षेत्र कौन से हैं? कम जनघनत्व वाले क्षेत्रों में हो जाएगा घनत्व एक से दस, एक से लेकर दस व्यक्ति है वहाँ प्रति वर्ग किलोमीटर में, अत्यंत कम जनघनत्व, क्या अत्यंत कम। इसमें देशों की बात करें हम तो सूडान, लीबिया, मालागासी और अफ्रीका देश बताए जा सकते हैं। उत्तरी अमेरिका और कनाडा का भी कुछ क्षेत्र है। दक्षिणी अमेरिका का पेरू जो देश है, उत्तरी अर्जेंटीना, इक्वेडोर और एशिया की हम बात करें तो साइबेरिया और खाड़ी देश कौन से में है, कम जनघनत्व वाले क्षेत्र का जो एरिया है उसमें फोर्थ में, ठीक है। फिफ्थ जो है वो है जनविहीन क्षेत्र।
फिफ्थ कौन सा है? जनविहीन क्षेत्र। तो फिफ्थ में बच्चों व्यक्ति जो है प्रति वर्ग किलोमीटर पर वो है एक या एक से कम, ठीक है। पृथ्वी का जो सत्तर परसेंट एरिया है वो आवास्य है, मतलब रहने लायक ही नहीं है, तो वो एरिया इसमें ही है। कौन से में? जनविहीन क्षेत्र में। विश्व के अति शीतल, अति उष्ण आर्द्र, अति शुष्क और उच्च पर्वतीय प्रदेश इस क्षेत्र में शामिल किए जाते हैं। कौन कौन से? या तो अति शीतल, या अति उष्ण आर्द्र, या फिर अति शुष्क या उच्च पर्वतीय प्रदेश जनविहीन क्षेत्र वाले एरिया में आते हैं। तो ये आपको अच्छे से समझ आया होगा, ये समझने वाली बातें हैं। आप अगर इन चीज़ों के इन चीज़ों को समझ लोगे ना एक बार, फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, रटने वाली बात ही नहीं है। यहाँ पांच भागों में है जनसंख्या घनत्व है और जनसंख्या वितरण है चार भागों में। जनसंख्या घनत्व में एक और जोड़ा है अत्यधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र, बाकी ये चारों सेम से हैं, ठीक है। ये चीज़ें हमने देख ली। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं। हमने जनसंख्या घनत्व को जान लिया, क्या होता है जनसंख्या घनत्व और कहाँ कहाँ ज़्यादा है, कहाँ कम है, क्या कौन कौन से देश कौन कौन से एरिया में डिवाइड करके इसमें शामिल हो रहे हैं, सब पढ़ लिया हमने। अब पढ़ेंगे हम कारक कौन से हैं कि जनसंख्या घनत्व तो हम पढ़ लिया, लेकिन हमको ये भी तो आना चाहिए कि जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं भैया, ये भी तो नॉलेज हमें होना चाहिए कि आखिर ये जनसंख्या घनत्व कहीं ज़्यादा कहीं कम होता क्यों है, इस चीज़ का नॉलेज भी तो हमें होना ही चाहिए। तो इस बारे में हम चर्चा करते हुए आगे बढ़ें कि विश्व जनसंख्या के वितरण और घनत्व को समझने के पश्चात हम उन महत्वपूर्ण कारकों को समझेंगे जो घनत्व को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो इसको बच्चों हम दो भागों में बांटकर पढ़ेंगे, ठीक है। दो भाग कौन से, एक तो भौतिक कारक हो जाएगा और एक आर्थिक कारक हो जाएगा। दो कारकों में बांटकर हम पढ़ेंगे कि जन जो घनत्व है वो क्यों हो रहा है, इस चीज़ को कौन प्रभावित कर रहा है, तो इस चीज़ को कारक प्रभावित कर रहे हैं और वो कारक कौन से हो सकते हैं, वो दो हो सकते हैं, या तो भौतिक कारक या फिर आर्थिक कारक। तो भौतिक कारक में तो कौन से होंगे, ये हम अपने मतलब ये कॉमन सेंस की बात है कि भौतिक कारक में स्थिति वहाँ की भौतिक भौतिक शब्द आ गया तो वहाँ की लोकेशन कैसी है, वहाँ पर जल की उपलब्धता कैसी है, वहाँ की जलवायु कैसी है और वहाँ की मृदाएँ कैसी है, ये सब तो आ जाएगी भौतिक कारक में, ठीक है। अब बात करें हम अगर आर्थिक कारकों की, तो आर्थिक जहाँ मतलब आर्थिक मतलब पैसा बच्चों, ऐसे ध्यान रखिए आप, कहाँ कहाँ से आ सकता है पैसा, पैसे का काम सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, वो सब क्या है, आर्थिक कारक हैं। खनिजों, कहीं ना कहीं इकोनॉमिक, नगरीकरण, क्यों जाते हैं, क्यों भागते हैं नगरों की तरफ, क्यों लोग हैं, तो वो भी क्या है इसमें आ जाएगा। तीसरा औद्योगिकीकरण, औद्योगिकरण, और चौथा हो जाएगा सामाजिक और सांस्कृतिक कारक। ये हो जाएंगे आर्थिक कारकों में और ये सब भौतिक कारकों में। तो भौतिक कारकों की हम बात करें नंबर वन स्थिति, तो उसमें देखेंगे कि महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है, स्थान विशेष का सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। अधिकांश जनसंख्या शीतोष्ण कटिबंध में रहना पसंद करती है बच्चों। शीत प्लस उष्ण, न ठंडा है और न गर्म है, तो वहीं रहना पसंद करेगी जनसंख्या। लोग समतल मैदानों में रहना पसंद करते हैं। पर्वतीय व पहाड़ी क्षेत्र विकास के बाधक होते हैं। क्यों समतल मैदानों में ही क्यों रहना पसंद करेंगे लोग? तो हम सब जानते हैं कि विकास के बाधक जो होते हैं पर्वतीय और पहाड़ी क्षेत्र, अतः समतल मैदानों में रहना पसंद करेंगे। और यहाँ पर कम जनघनत्व पाया जाता है, अतः पर्वतीय पहाड़ी क्षेत्रों में जो जनघनत्व है वो कम पाया जाता है। जल की उपलब्धता की बातें करें तो जीवन के लिए जल अत्यधिक आवश्यक। विश्व की जो नदी घाटियां हैं वो विश्व के सबसे सघनतम क्षेत्र है। एग्जाम्पल है ये हमारे सामने कि जहाँ जहाँ नदी घाटी है वो सबसे सघनतम बसे क्षेत्र हैं। अतः जल की जो उपलब्धता है वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट भौतिक कारक है। थर्ड पढ़ेंगे हम जलवायु के बारे में। तो बच्चों जलवायु जो है वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है व्यक्ति की बसावट में, कि जो विषम जो जलवायु है बसाव के लिए असुविधाजनक है, वहाँ पसंद नहीं करेगा मानव रहना। जैसे कि भूमध्य सागरीय प्रदेश में अगर हम बात करें कि सुखद जलवायु होने के कारण सघन जनसंख्या का जो क्षेत्र बना हुआ है बहुत प्रारंभ से ही, प्रारंभिक काल से ही जो भूमध्य वाला क्षेत्र है वो सुखद जलवायु के कारण सघन बसा हुआ है। फोर्थ है मृदाएं। मृदाएं मृदाओं में उपजाऊ मृदा कृषि कार्यों तथा उद्योगों के लिए सुविधाजनक है, इसलिए वहाँ ज़्यादा रहना पसंद करेंगे लोग। अतः उपजाऊ दोमट मिट्टी वाले क्षेत्रों की बात करें तो सघन बसे हुए हैं। ठीक है, ये हो गए हमारे भौतिक कारक। अब हम कुछ चर्चा आर्थिक कारकों पर करेंगे कि आखिर जनघनत्व के आर्थिक कारक क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे खनिज के बारे में कि खनिज क्षेत्र है ना वो उद्योगों को आकृष्ट करते हैं।
वहाँ कुशल और अकुशल जनसंख्या बसती है, बसती है, जानते हैं हम सब। जो कुशल होगा व्यक्ति या फिर अकुशल मजदूर टाइप में भी वहाँ बसना पसंद करेगा जहाँ उसको रोजगार मिलेगा। तो अफ्रीका की अगर एग्जाम्पल की बात करें तो अफ्रीका की कटंगा और तांबा जो पेटियाँ हैं वो अच्छा उदाहरण है किसके लिए कि खनिज जहाँ होते हैं वहाँ लोग ज़्यादा बसना पसंद करते हैं, जनघनत्व वहाँ अधिक होता है। दूसरी बात करें हम नगरीकरण की, तो नगरीकरण सुविधाएं देता है। कौन सी? शैक्षणिक, चिकित्सा, परिवहन, संचार, रोजगार की सुविधाएं, ये सब इनसे आकर्षित होकर मानव नगरों की ओर बढ़ता है। ठीक है, तो नगरीकरण बढ़ता जा रहा है। ये चीज़ें हैं आर्थिक कारकों में रोजगार की सुविधाएं। ठीक है, थर्ड है औद्योगिकरण। औद्योगिकरण उद्योग भी लोगों को रोजगार उपलब्ध कराता है। जैसे परिवहन चालक देख लो आप, दुकानदार, बैंक कर्मी, डॉक्टर, अध्यापक और अन्य सभी सेवाएं उपलब्ध करवाई जाती है उद्योगों के आसपास वाले क्षेत्रों के द्वारा। जब उद्योग लग जाए, दो चार बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज वगैरह लग जाए, खूब लंबे चौड़े क्षेत्र में फैल जाए, तो वहाँ गवर्नमेंट या फिर ये सब जो उद्योगपति हैं वो सब मिलकर ऐसा कुछ करेंगे कि जनता के लिए जो वहाँ बस रहे हैं लोग उनके लिए अच्छी सुविधाएं, बैंक वगैरह और स्कूल्स हैं, डॉक्टर्स की सुविधा है, ये सब उपलब्ध करवाएंगे। परिवहन चालक अपना परिवहन चलाएंगे, लगाएंगे उधर दुकानें बनवाएंगे, लोग दुकानें चलाएंगे, ऐसे करके वो भी एरिया सघनतम बन जाएगा। फोर्थ हम पढ़ेंगे सामाजिक और सांस्कृतिक कारकों के बारे में। तो धर्म और संस्कृति भी उन कुछ क्षेत्रों में लोगों को आकर्षित करती है। सामाजिक और राजनीतिक अशांति वाले क्षेत्रों में लोग रहना नहीं पसंद करते, वो लोग उस एरिया को धीरे धीरे छोड़ देते हैं। इसलिए ये हमने पढ़ा भौतिक और आर्थिक दो भागों में बांटकर जनघनत्व को प्रभावित करने वाले कारक। अब हम जनघनत्व को पढ़ लिया है हमने अच्छे से। अब नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम आगे जनसंख्या वृद्धि और जनसंख्या वृद्धि के कुछ सिद्धांतों की बात करेंगे। तो बच्चों वो भी आप ज़रूर पढ़िएगा। ये चैप्टर मैं बार बार कह रही हूँ आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको आप अच्छे से पढ़िए। मैंने बहुत अच्छे से इसको आपके लिए बड़ा व्यवहारिक बनाने की, सरलतम बनाने की कोशिश की है। और फिर भी अगर आपको कहीं डाउट हो, नहीं समझ आ रहा है तो आप मुझसे ज़रूर पूछिएगा। ठीक है, तो बच्चों आप सभी को आगे की जो भी परीक्षाएं हैं, बोर्ड की प्रतियोगिता परीक्षाएं, उन सब के लिए शुभकामनाएं देती हुई जय हिंद, जय भारत।